Sitare Hind podcast with Nadeem Farrukh.
Imran भाई, बहुत सारे नौजवान आपको एक रोल मॉडल की तरह इन दिनों देख रहे हैं, तो ज़रा सा नौजवानों के लिए एक मैसेज।
मैं अपनी नई नस्लों से सबसे अहम बात एक कहना चाहता हूँ कि हम एक मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। एक पूरी होता ना, दुनिया के किसी भी देश की जो पॉलिटिक्स है और सोसाइटी का जो मिजाज है वो 25-30 साल में एक नया शेप लेता है। हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स, हिंदुस्तान की सोसाइटी, हिंदुस्तान का सियासी माहौल, सब कुछ एक नया शेप ले रहा है, लगभग ले चुका है। तो इस माहौल में डरना बंद करो, बिल्कुल डरो मत, अवेयर रहो।
जी, ये तो ये तो आपकी पार्टी की लाइन भी है, डरो मत, और राहुल जी का नारा है।
और राहुल जी का नारा है कि डरो, तो डरो मत और ये सोचो कि इस भागती दौड़ती और बदलती दुनिया में तुम्हारा रोल क्या है। और तालीम अल्टीमेट, मतलब तालीम के अलावा कोई चारा नहीं है किसी भी समाज में अपना रिप्रेजेंटेशन बढ़ाने के लिए और अपना हक लेने के लिए। तो पढ़ो लिखो, और पढ़ाई लिखाई आपको हर मौके पर इज्जत दिलाएगी। दूसरी बात यह कि हौसले बुलंद रखो, मंजिलें बड़ी तय करो और चलते रहो, एक ना एक दिन मुझे
एक नज्म थी मदरसा जिसने आपको बड़ी इज्जत दिलाई और जिसकी वजह से इमरान प्रतापगढ़ी इमरान प्रतापगढ़ी बने। मदरसा नज्म जो थी आपकी, और आज मदरसों को लेकर हुकूमत की सतह पर एक बड़ा अजीब सा एक आदेश हुआ है, मदरसों को बंद करने की तैयारियां चल रही हैं, मदरसे मदरसों को किसी न किसी तरह से घेराव में लेने की कोशिश हो रही है।
हम्म
इस बारे में एक अपोजिशन लीडर के तौर पर, एक शायर के तौर पर, एक बेबाक नौजवान के तौर पर आपके अपने एहसासात।
देखिए, हिंदुस्तान के जो तारीख़ी मदरसे हैं उनकी बुनियाद में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जो जंग आज़ादी की लड़ाई थी उनकी बुनियाद में वो शामिल है।
जी।
तो कोई हुकूमत ये सोचे कि वो आएगी और एक झटके में चीज़ें बंद कर देंगी, तो बिल्कुल ऐसा पॉसिबल नहीं है। हम लोग लगातार मदरसा पैरा टीचर हों, मदरसा स्कॉलरशिप हो, उसके लिए हम लोग लगातार आवाज़ भी उठाते रहे। और बिल्कुल डरिए मत, मैं तमाम जो इस इंस्टीट्यूशन से जुड़े हुए लोग हैं उनसे भी ये कहूँगा कि हमला कल्चर पर है, हमला आपकी पहचान पर है, तो डरिए मत, डट के मुकाबला करिए।
जी जी, बेशक।
आपके अजदाद अंग्रेज़ों से लड़ रहे थे, नहीं हारे, तो आपकी तो एक बड़ी सुनहरी तारीख है। बिल्कुल डरिए मत, अपनी तारीख बताइए दुनिया के सामने, अपने दरवाजे खोलिए। मैं मशार मैं नज्म पढ़ते हुए भी कहता था कि जो रहस्य, जो तिलिस्म मीडिया ने और सरकारों ने बना रखा है आपके मदरसों के बारे में, आपके अंदर जो देशभक्ति है अगर वो चिल्ला के बताई जा सकती है तो चिल्ला के बताइए।
जी। जी जी। बेशक।
जिन्होंने कई कई साल तक तिरंगे को नहीं माना, जिन्होंने कई कई साल तक इस मुल्क के आईन को नहीं माना, आज वो सबसे बड़े देशभक्त बने बैठे हैं। तो आप तो आईन को लाने वालों में, आप तो तिरंगे को लाने वालों में, आज़ादी के लाने वाले लोगों में हो।
जी।
अपनी कुर्बानियां याद करो, अपने पुरखों की कुर्बानियां याद करो, उनको बावाज़े बुलंद दुनिया को बताओ, लड़ो अपने हुकूक के लिए, लड़ना पड़ेगा।
बेशक लड़ना पड़ेगा,
एक बुरा दौर आया है, टल जाएगा, वक्त का क्या है, एक दिन बदल जाएगा और वो बहुत जल्दी बदलेगा और बहुत खूबसूरत हिंदुस्तान दुनिया के सामने होगा।
बदल जाए। बिल्कुल
हम सब लड़ेंगे उसके लिए।
बिल्कुल साहब, लड़ना ही पड़ेगा, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं। और मैं समझता हूँ कि नौजवानों के लिए भी एक अच्छा मैसेज जो आपने दिया, मदरसों के हालात पर भी हमारी आपकी बात हो गई।